आंध्रप्रदेश से एक मार्मिक तस्वीर सामने आई है, जहां एक महिला अस्पताल में स्ट्रेचर न मिलने से अपने बीमार पति को जमीन पर घसीटते हुए ले गई। महिला को अपने पति को वार्ड में शिफ्ट कराना था, मगर वहां खड़े किसी भी शख्स ने उसकी मदद नहीं की, जिसकी वजह से वह खुद अपने बीमार पति को जमीन पर खींचते हुए वार्ड तक ले गई। आप वीडियो क्लिप में साफ देख सकते हैं कि कई लोग तमाशबीन बने खड़े हैं, लेकिन कोई भी उस महिला की मदद के लिए आगे नहीं आ रहा। महिला के पति लकवाग्रस्त हैं और उनके पैरों में भी घाव है। इस मामले के तूल पकड़ने के बाद अस्पताल प्रशासन की दलील है कि महिला को बताया गया था कि व्हीलचेयर और एक स्ट्रेचर थोड़ी देर में उपलब्ध होगी, लेकिन उसने इंतजार करने से इनकार कर दिया। वहीं इस महिला का कहना है कि वह अक्सर यहां अपने पति को इलाज के लिए लाती रहती है और व्हीलचेयर हमेशा उपलब्ध नहीं रहती। इस दर्दनाक तस्वीर के सामने आने के बाद अब सरकार ने मामले की जांच के आदेश देते हुए अस्पताल में तत्काल स्ट्रेचर और व्हीलचेयर उपलब्ध कराने को कहा है। आपको बता दें कि इस दर्दनाक तस्वीर से कुछ वक्त पहले ही उड़ीसा से दीना मांझी की एक घटना सामने आई थी, जो एम्बुलेंस न मिलने पर पत्नी के शव को कंधे पर लादकर गांव के लिए निकल पड़ा था। इस खबर ने तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी सुर्खियां बटोरी थी। आंध्र प्रदेश की इस तस्वीर से साफ है कि अभी भी देश अच्छे दिन के इंतजार में है और अस्पतालों में दी जा रही स्वास्थ्य सुविधाओं की पोल खुल रही है। इस पूरे मामले में अस्पताल प्रशासन की तो खामियां हैं ही, साथ ही वो लोग भी कसूरवार है जो इस घटना को सिर्फ हाथ बांधे देखते रहते हैं। देखते रहिए DB Live.